नमस्कार आप देख रहा है हिमान सी नीज में नाम है मिठुन कुमार सर्माई मुझाफरपुर जिला के सकराथाना छेतर के तितरा चोर में 20-20 वर्षिये नितेश कुमार का पर्थिप सरेर मिलते ही उड़े छेतर में हाहा कार मच गया त्रंत परिजन को सुचना मिला और परिजन घटना अस्थल पर पहुँच गया जरसल हमाँ को बता दे कि नौरात्री का दिन था और उस दिन अस्टमी था अस्टमी के मेला दिखने के लिए नितेश अपने साथियों के संग दरधा मेला घूमने गया जहां पे CCTV कैमरा में उसका तस्वीर कैद हो गया नितेश उस समय तीन आदमी से दिख रहा था जो कि एक हिमांसू का नाम और दूसरा साहिल का नाम आया है और तिसरा जो एक मुहम्दन का नाम आ रहा है जिसका नाम अभी तक सामने नहीं आ पा रही है दूसरी कहानी हम आपको बता दे कि नितेश अपने साथियों के साथ तो मेला देखने जाता है लेकिन उस दिन वो लोट के नहीं आता है लोट के नहीं आने पर परीजुनों में हाहाकार मज जाता है पूरे खोजबीन में जूट जाते हैं जब नहीं मिलता है तो उसके अगले दिन, यानि कि 11 तारीक को सक्राथना में आवेदन मिलता है। को गले दबा कर हो सकता है तो मारा गया होगा उसको गाला को रेता गया था और उसके बाद दो बोरा में उसको कैद किया गया था जी हम आपको बता दे दो बोरा था जो एक मुझ से ढखा हुआ था और एक पैर से लगाया गया था यानि कि नितेश का जो सब था वो हत्या करके यही जो तलाब आपको स्क्रिन पर दिख रहा होगा वही तलाब के किनारे फेका गया लेकिन जैसे हैं पुलीस वल उहां पे पहुंचे तो दुरगंद से उनको असंका हुआ और असंका के बाद छान बिन करना सुरू कर दिया गया डॉग टीम को भी बुलाया गया डॉग टीम यह बहुत ही मुशकत के बाद छान बिन करना सुरू किया तो डॉग लगभग चार से पाँच किलमेटर के दूरी ताय करके हिम्मत ओभी हार गया लेकिन उसको भी सभलता नहीं मिल पाई बाकी बात करेंगे लेकिन उससे पहले मुझा फर्पर क्या कुछ बोले जाना सा सुन लिजिए मामला यह कि दिगात दस तारी को एक लड़का है नीतियस कुमार किता का नाम कसरी बलेस्वर आए उनका गुंसुप जी का मामला दर्ज हुआ था उसके बाद हम लोगोंने इस पर तकिकात सुरू कि और खोजते-खो सब्सक्राइब करें लोग पहचान कर रहे हैं इसका हम लोग भी पता लगा रहे हैं कि गायब दस तारी को हुए हैं दस तारी को बाइक से जा रहे थे वहीं देखा गया से स्टीज में लोग थाना पर सुजना भी दे चुके हैं इसका बार पर निकी दर्ज कर देगी थी पर दॉज कि बुलाया गया था कि वहां अधिया कि था कि यह था कि यह सफलता नहीं मिली तरह करी पांच किलो मेरे तक ले गया है रहे हैं जी आवरेशन देखार वहीं पर देखाल हैं अभी तो थाना के माध्यान से खोजा गया पर जो भी साथ में थे उनके भाई भी साथ में घूम रहे थे कहीं कई से सुचना मेली के गड़ बोड़ी पड़ा हुआ है उसी पर हम लोगा यहां पर हिमानसु कुमार जो वही गाओं के रहने वाला है और एक और मुहम्मद ड़न है वही महमंधपुर के आसपास के रहने वाला है लेकिन उसके चचेरा भाई राजीब कुमार बहुत ही तवर्तोर आरोप लगाते हुए, कई सारे बात बोल दिये, जो आपको यह भ्यान सुनने के बाद समझ में आ जाएगा, सुनिए राजीब क्या कुछ कह रहा है, क्या हुआ है, क्या ममला है, ममला मेरा भाई का हत्या हो ग कि बगल कहा हुँ, दो दिन पहले इसे एक लाख रुपया ब्याद बिलवाने के लिए बोला था, जो हमारा छोटा भाई यह दुकान पर आता है, वह भी सामने था, जब CCTV कामरा फूटेज में कि मंसुक मार ना जड़ा है, तो आप उसी के चकर में करवा दिया, पैसे आपक जरब जरब का बात हम लोग को नहीं पता है, इस दोस तारीक से गाइब है, थाना में आवेदन के लिए, बड़ा बाबु हमको बोले कि बिहान सबेरे आका दे देने के लिए, वहान दुगाए हैं, बिहान वेदन, उनके बाद देले जाते तहीं हम को कर रहा है, पता कर रह सब्सक्राइब हम उसके भाई हैं मेरा नाम राजीब कुमार है राजीब का ब्यान सुनने के बाद एक खुलासा सामने नजार आ रही है कि राजीब का कौनाय के हिमांसु बितेक कई दिनों से एक लाख रुपिया ब्याज पर दिवा देने का लगतार बात कह रहा है था लेकिन नितेश जो थ लेकिन नितेश पैसा नहीं देवाने का यह हमेशा बात बोल कर टाल देता था लेकिन क्या दोस्ति था कि दोनों तो एक साथ अस्टमी के दिन निकला लेकिन कब हत्या किया गया इसका अभी तक कुष्टी नहीं हो पाई है लेकिन आज इसका पार्थिव सरीर मिला और पार् लेकिन इस परिबार को जब यह सुचना मिला होगा कि इस नहीं आपका बहाई आपका बेटा आपका नाती का हत्या करके सोब किसी तलात के खिनाड़े फेका हुआ है तो उस समय क्या महशूस किया होगा बाकि हमारी नजर यह घटना पर ठीकी हुई है जिस परकार नया अपडेट आएगा फिर से हम आप लोग को बताने का प्रियास करेंगे शुत्रों के हिसाब से जनकारी मिल रही है कि यह केस में बहुत सारे सबूत और बहुत सारे गवाहों का इकठा किया जाता है ताकि वह दोस्तियों तक पहुचा जाए कि इतना बड़ा घटना का इंजाम देने के पीछे क्या कारण हो सकता है परिजन के लगतार आरोप है कि हमारे पास बहुत सारे अडियो रिकॉर्डिंग है जो मीडिया बंदू को हम आने वाले दिनों में दे सकते है अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं फेस्बूक पर फॉलो नहीं किये हैं तो जरूर कर दीजे फिर मिलेंगे एक नए खबरों के साथ जब तक के लिए जय हिंद्ध